सुर्खियों में प्रदेश की खेल मंत्री येशोधर राजी सिंधिया ने प्रसिक्षिकों से उनका परिचे कराया और वाटर स्पोर्ट्स की विभिन अत्याधुनिक सुविधाओं की चानकारे दी इसके बाद मंत्री श्रीठाकुने टीटी नगर स्टेडियम में एथलेटिक स्ट्रैक देखा और सौ मेटर शूटिंग एरेना पर निशाना लगाया आज इस कारिक्रम में चर्शा के लिए हमारे साथ मौजूद है वरिष्ट खेल पत्रकार श्री रामकृष्ण यदवन्शी जी आपका बहुत-बहुत स्वागत है रामकृष्ण सर धन्यवाद वो ही हमारे साथ हैं ओलंपियन और अर्जुन अवाड़ी श्री जलालोदीन रिजवी जी आपका बहुत-बहुत स्वागत रिजवी सर कारिक्रम में दन्यवाद तुझे के करिक्रम को आगे बढ़ाते हैं शुरुवात करते हैं यदवन्शी सर आपसे कि मद्र प्रदेश को खेलो इंडिया यूथ गीम्स की मेजबानी का मौका मिला है इसको आप कैसे देखते हैं यह निश्चिती प्रदेश के खिलाडियों के लिए बहुत ही अहम रहेगा चूंकि किसी भी बड़े खिलायोजन के बाद जो उसके लिए इंफ्रेशिक्तर तयार होता है एक आधार भू धाचा तयार होता है सारी सुविधाय होती वो आगे जाके हमारे यहां के खिलाडियों के लिए बहुत उपयोगी होता है उस पे वो प्रेक्टिस करेंगे उसका लाव उठाएंगे तो आगे जाके जो इससे भी और बड़े गेम है नेसनल गेम्स हैं अभी पर इसके बाद में एशन गेम्स है एशन गेम्स के बाद ओलम्पिक है वरल्ल कब तो ऐसे बहुत बड़े आजन के लिए उनको तैयारियों के लिए मोका मिलागा इस सुविधा का वो लाव ले ले गे और मैं बता दूं कि यह पांचवा खेलो इंडिया यूद गेम्स है औ और इस से पहले अभी हाली में इसी साल पंचकुला में इसका चोथा संसक्रन हुआ था जिसमें मदबदेस काफी अच्छा परफॉमेंस किया था अलागि मदबदेस की रेंकिंग उसमें करीब आठवी रही थी और अटिस मेडल जीते थे जिसमें बारा गोल थे इस बार हम ह स्थीम होती है उनके ख्लाडियों को कौलिफाई करने की जरूवत नहीं पड़ती है सीधे आपको एंट्री होती है तो इस बार हमारे कम से कम 400 प्लेयर खेलेंगे इसमें खेलो इंडिया यूद गेम से पिछले उसमें सो खेले थे सो में 38 मेडल जीते थे और आठवे स्थान है पूरे विख्षात है एशिया की सबसे बड़ी वाटर बड़ी भोपाल में है तो उसी साब से हमारे प्लेयर भी तैयार है तो और जनरली हमारे प्लेयर इस खेल में बहुत आगे आगे हैं भी तो उसका फायदा मिलेगा और हमारा मेडल तेली में भी काफी उपर रहेंग स्डिक्टर बनते हैं बाद में पिरदेश में इसमें सबसे बड़ी बात होती है बिरदेश में कि सपोर्टस होता एक निशनल लेविल के कहल होते हैं उसमें इसमें तमाम बड़े बड़े खिलाड़ी आएंगे वह थेएग जिनों झीन Chelsea में मेड़ी जीते हैं और वह सारे जब प्लेयर आएंगे और वो प्लेयर जब यहाँ कहलेंगे हमारे डिफरेंट शेहरों में और अलग-अलग डिस्पलीन्स में पर्टिसिपेट करेंगे तो इसे related जितने भी खिलाडी होंगे हमारे परदेश के वो सब देखेंगे और फिर खेलने की एक्षा आती भावनाएं बढ़ती हैं कि हम भी खेलेंगे तो ऐसा हमको honor मिलेगा तो ये जो victory stand पर जाते हैं middle ceremony होती है ये बड़ी important चीज़ है इसमें जो हमारे स्कूल के बच्चे होते हैं खास तोर से वो बहुत जागरुक और उनको इंटरेस होता है कि हम स्पोर्ट्स में participate करें और हमारा इंसेक्टर्चर तो वाकि में मद्दे परदेश का बहुत अच्छा बन गया है और सारे खेलों के लिए हम लोग बड़ा अच्छा कर रहा है और इनका यूस तभी हो और हो पाएगा कि हमारे इन 400 प्लेयर अगर खेल रहा है इन 400 खिलाडियों में मुक्तलिफ खेलों में हम लोग जैसे हम आफ होस्ट होने के नादे पर्टिस कर रहा है एक दिन ऐसा आना चाहिए और ऐसी उमीद है कि हम कहीं पर भी हो नेशनल तो हमारे सारे खेलाड़ी उसमें पार्टिसिपेट करें और कौलिफाई करें उस टूनामेंट्स में के लिए और जिससे हमारे प्रदेश का और फिर प्रदेश जब बढ़ता है तो देश भी आगे बढ़ता है कि वोई प्रदेशुँ से मिलके देश का कामप्टिशन बढ़ता है और फिर देश आदा पस में फिर ये होता है कि उस लेए बड़े लेए लेए बने कि खिलाड़ी बंते हैं हमारे बिल्कुल सही कहा हाजा आपने की अब प्रदेश आगे बढ़ेगा तभी जाहिर तोर पर अपना देश भी आगे बढ़ेगा एद्विंशी सेर हर सिला ब्लॉक और पंचायत इस तर पर खील अधूसरमरचना का विकास किया तो जा रहा है और उसको कैसे बेतर कर सकते हैं उसके बारे में आप से जाना चाहेंगे हर जगे है इस समय में आप तुलना करना नहीं चाहिए फिर भी में तुलना करके बता देता हूं कि मधिपदेश में हर जगे खेल अधूसरमरचना बढ़ रही है इंफर सेक्टर बढ़ रहा है सुविधाय बढ़ रही है ब्लॉक में जिलो में और सभी जो डिवीजन है सब ज है वो सब इसी को प्रमौट करने का है कि जिले से बिल्स से जिलीनडीनफ से इस चुनमेंट होते हैं तो वो उसी इसी कड़ो का इन हिससा है तो और में बुल रहा था कि 2000 पहले, 2000 से पहले के येर में हम जाएं तो हमारा जो infrastructure था वो बहुत ही पूर था और हम पूरे देश में एक बीमारु राज के बारे में जाने हैं, खेलों के मामले हैं तो बहुत ही सड़ी हुआ करते थे और national games एक उसका माबदन माने जो national games होते हैं, तो हम उसमें 20 वे इस्थ एसे ही रहते थे, लेकिन 2000 के बाद में जो MP के खेलों में भूम आया है, तो हम पिछले 2000 के बाद के जित्ते भी national games उठाएंगे, तो उसमें हमारी ranking छटवी, आठवी, साथवी, ग्यारवी, ऐसी हमारी ranking है, और हम पदग भी करीब 100 प्लस किया है, 100 से जादा हमने पदग रा प्राशी नेशन गेम्स में, केरल में हमारा ठीक परफांट स्रा, तो यह सब उसी की बज़े से हुआ कि जो हमारे गाउं गाउं सहर सहर और फिर बलाग जिलाजो, सारे प्लेयर और प्लेयर भी आप देखेंगे पहले जरूर सहर से प्लेयर निकल रहे हैं, लेकिन आज कल ज अब भी दूसरा ओलम्पियन जो हमारा ठोक्टो में खेला था, एश्वरे पताब सूटर, वो खरगोन के पास का एक गाउं का रहने वाला है, अभी एक सुनील डावर है, वो भी खरगोन के पास का ही, विसुद्ध उसके पिताजी आय थे अभी विक्रम ओट समारू में, उ हैं, अजलब तो यस जगे से खेलाड़ी निकल रहे है, उसी का यह नतीजा है कि जो गाउं-गाउं में ऐकर सिर्ष ही जा रहे है, जुम आ है, वो पहन이 उन्हें वरिक प्र हरे है और बिलगुल, उपर है बिल्कुल सही काया, दुशी सर ने की जिला, ब्लॉक और पंचाइस सर पर काफी मेनत की जा रही है, ताकि हमें इस तरह से गाउं गाउं से बेतरीन खिलाडी हमारे प्रदेश को मिल रहे हैं, सर आपकी क्या राय रहे हैं, जैसे मुख्यमंत्री जी का सपना है कि खेलों में बर्बन बनना चाहिए, अभी तक जब से ये मुख्यमंत्री ने बजट की जरूरत होई तो स्पोर्ट्स मेंटर को कभी मना ने किया और अपनी स्पीचेज में उन्होंने हमेशा ये कहा कि जितने खेल को पैसे की जरूरत होगी देंगे, मेडम ने बहुत अच्छा इसमें ये किया है कि बहुत अच्छी एकेडमी में अच्छे प्रॉफेशनल कोचेज को लाकर रखा है और बहुत अच्छी कोचिंग हो रही है, उसी का नतीजा है जो हम मिडिलों में उपर जा रहा है और हमारी रेंकिंग बढ़ती जा रही है, हम खेल एक ऐसी चीज होती है, सबने फुटबाल का वर्ल्ल कप देखा होगा, एक एक बच्छे को ये मालम है कि क्या फुटबाल का फाइनल बहुत किलास हुगा, है ना, आप ये देखे कितनी मेहनत करने के बाद ये लोग महां तक पहुशते हैं, पुरी दुनिया खेल रही है फुटबाल, हैं, और महनत कंटिनियशन, इतनी महनत करने के बाद भी दो लोगों ने मिस कर दिया, उसकी वज़ा ये ये, कि प्रैक्टिस में कितना खेलें, जितना खेलेंगे, उसका एंड नहीं है खेल का, यानि खेल में आपकी कोई जगह आके कहीं रुकती नहीं है, कि आप कहीं मुकमल प्ले है तो खेल में हम मुक्मंतरी की जजबात और उनकी जो खेल भावना है उसको उसको बढ़ाना प्रदेश के सारे लोग कर रहा है उसको बहुत जोर भी लगा रहा है और मैं समझता हूं कि वो सपना होगा पूरा क्योंकि उन्हों प्रदेश के बाहर भी लोगों को बहुत एक और चीज मैं कहना चाहता हूं कि खेल को किसी भी तरीके से प्राइवेट कलब हों को जिन्दा कर देंगे तो और काम्पेटिशन बढ़ेगा जो खेल के शोकीन है इसमें अगर और ये चीज जो जाएगी तो बहुत जल्दी से हम कहीं अच्छी जगाओं को छूपाएंगे बिल्कुल बहुत नहीं तुकून बात के ही सर ने खेलो में मद्रप्रदेश लगातार आगे तो बड़ी रहा है साती जो हमें बहुत बड़ी अपोचिनिटी मिली है खेलो इंडिया यूथ गेम्स की मेजवानी की तो इसमें कोई कसर न छूटने पाए क्योंकि मेजवानी ह प्रशासन और क्या कर सकता है तो हमारे संसकार है अतिति देव भाई हमें और यह जो खेल है यह कई वार अंड्राग ठाकुर जी और पूरी जो जी टी सी है पूरा केंदरी खेल मंत्राले है उसका एक ही उद्देश है यह गेम्स होना चाहिए खिलाडी को केंदर में रखे मतलब टोटल खिलाडी को केंदर में रखे आपको इसको करना है खिलाडी को किता फायदा होना चाहिए खिलाडी को क्या सुविधाय मिलना चाहिए मैं आपको बता दू कि इसका एक जो नौम से जो इसकी जो है कि खिलाडी जो भी आ रहे हैं उनको आप थ्री स्टार होटल किमारे से पास होटल की मुकिंग उत्ती नहीं हो पआई थी। उस धुरान जनवरी की महीने में यहां पर हुटल की त्यावस्ता चेहिए थी उत्ती नहीं थी। इस बज़े से हमारे से तीन खेल दूसरे सहरों को आवंटित किये गए हैं, भोपाल से, भोपाल में पहले जब ये डिसिजन हुआ था, कि भोपाल जो खेलो इंडिया यूद गेम्स मद्देश में होना है, तो मद्देश के आठ सहरों को ये आवंटित किये गए हैं, पूरे क इस बज़े से कि उस दोरान यहां पर करीब करीब पांच हजार खिलाडी रहेंगे उनके लिए उतनी होटल की वेवस्ता नहीं है इसलिए दो खेल इंदोर को और एक खेल जवलपूर को सिट किये गए तो यह जो गेंस हैं वो टोटल कोई किसी को वो नहीं कि कोई इसका दूस सिर्फ और सिर्फ खिलाडियों को प्रमोट करना है खिलाडियों को अच्छी सब्सक्राइब कराना है होटल हो ट्रांसपोर्ट हो का प्लेग्राउंड हो एक्क्यूपमेंट हो सब उसी उसी चीज़ को ध्यान में रख्य किया जा रहा है तो जनरली फायदा खिलाडियों को म मुख्य मंतरी शीचोहान ने ओलम्पिक खेलों में जो खिलाड़ी पदक जीते हैं उनको डियस्पी और डिप्टी कलेक्टर बनाने की बात कही है इस पहल को आप कैसे देखते हैं बहुत अच्छी बात है क्यूंकि मैं इस बात को कहने भी चाता था आपने कॉश्चन भी कर ल जैसे पूरे ये खेल का कैंदरी है कि आपको इस तर खिलाडियों का इस तर बढ़ाना है रहने का भी उनकी सुवीधाओं का सारी चीज़ का लेकिन जब खेलेंगे नहीं तो उसके बात तो उनको कुश्चन पैट भरने के लिए चाहिए ना जी जरूर तो वो रोजगार को जब तक इस से नहीं जोडेंगे खेल को रोजगार से जोड़ना है और डिफरेंट टाइप के जो भी हमारे मद्यपरदेश के डिपार्टमेंट है या भारत के जो भी डिपार्टमेंट है उनमें एक खेलों की भरती होना चाहिए जब ही हमारा खेल बहुत आगे बढ़ पा रहा है और बड़ी परिशानियों में है तो ये ये चीज बहुत इंपर्टन है खेल को बहुत बहुत एकदम से उनको रोजगार से जोड़ना ही पड़ेगा नहीं जोड़ेंगे तो खेल आगे नहीं बढ़ेगा बिल्कुल रिजदी सर ने बहुत मैटपून बात कही कि खे इससे सरकार और कोशिश कर सकती है जो कि आप खेल पत्रकार है तो आपके लिजा जाना जाएगे इससे पहले एक खेल विभाग और पुलिस विभाग में एक MOU साइन हुआ था जिसमें वो हर साल साथ खिलाडियों को जो नेशनल मेडलिस्ट हैं उनको सीधे जिसमें से 10 को स आप जो सिपाही पोस्त पे भरती करने का प्रावधान बना भी था और उस पे कामाम भी चल रहा है तो निश्चिती सरकार खिलाडियों का ध्यान रख रही है उनके रोजगार का भी ध्यान रख रही है और मैं बता दूँ कि जैसे विक्रम अवार्ड समानों हम हर साल 10 विक नोकरी भी देती है तो करीब ये 2006 से सुरूआ इससे पहले 1999 तक वो उत्करस्ट खिलाडी घोसित होगे और वो खेल कोटे से भरती होते थे तो उसको बीच में 5-6 साल का थोड़ा सा गेप हुआ उन खिलाडियों को छोड़ दिया जा तो इसके बाद में हर साल 10 खिलाडियों गौते खिलाड़यों को जादा जादा शाल कि कि यहादा कि लाड़ए posing करी सरू के जब तो अफिल नों तरफ सोच कर चलता दोबादा में होता कि अगर इछार कर थे लेंटी त्धिल आप सुक्सेस हो गयों तो ठीक है नाइय तो डूबतिना प्लेस्ट भी दोने का цент शांस दस परसेंट ही रहते हैं यह हरे खेल में आप सभी आज 130 करोड के देश में सभी तो महां इंडिया नहीं खेलेंगे बेलकुल कोई इंडिया नहीं खेलें उन उन खिलाडियों का क्या होगा वो तो कहीं के नहीं रहेंगे इसलिए सरकार को रोजगार से तो जूना जरूरी है अभी खेल आगे बढ़ेगा रोजगार कि आप गारंटी किसी को भी देदो कि आप क्या तो रोजगार पक्का है तो आप उसका परफामेंस देख लीजेगा वो परफामेंस बहुत अच्छा हैगा अभी ख्लाडी दुविधा में रहता है कि ऐसा नहीं कि मैं अगर नहीं च अच्छी सहाब की बात कोई आगे बढ़ाना है कि जो दूइधा होती है ने बीच में कि हमें इधर जाओं या इधर जाओं तो वो जो बात है जब दोनों जगह जाएगा तो बड़ा स्पोर्ट्स में आप उमीद नहीं कर सकते हैं कंस्ट्रेशन तो एक तरफ करना ही जगा थी महराज ने उनको पटियाला महराज ने उनको जगा दी और उनका एक अखाड़ा और एक घर बना दिया और चारो तरफ खेत थे उनके बीच में पहलवान का खाड़ा भैसें और आपको उससे बहार नहीं निकलना है आपको कुछ नहीं करना है आपकी भैसें चिरीकिय की प्रॉप्लम नहीं उस पहलमान ने पूरी दुनिया में आज تक वो पहलमान था हुइ ना पीट नहीं है किसी? चित करते थे मैं व्हहलमान की कभयी पीट नहीं लगी थै तो अब ऐखे पढ़ा जाता है तो फिर वो कूद बढ़ते हैं कहीं जी, हमारे यां भी वो बात नहीं आ पा रही है, मैं पूरे पर देश की बात कर रहा हूँ, हमारे भौपाल में अगर आप में गिंती बता हूँ आपको, जैसे हांकी का शेहर था ये, अभी था अब तो उतना नहीं है, मुझे कहने में के लिए, स्टेट वैंक की बहुत बड़ी टीम होती थी, हमारे मिनिस्पिल कारपोरेशन की बहुत अच्छी थी, मद्दे प्रदेश पुलिस की बहुत अच्छी टीम होती थी, सिविल सर्विसेज की बहुत अच्छी टीम थी, हाँ, एफ सी आई की बहुत अच्छी थी, प रेलवेस की बहुत उम्दा टीम थी, बिजली घर की बहुत अच्छी टीम थी, एक कितनी प्लेयर खेले हैं उसे, बिजली घर, मैं पुरानी बात कह रहा हूँ उसको, बिजली घर के नाम से खेलती थी, MPV की, केई स्पोर्ट्स परसन आज भी हैं उसमें, जवलपूर में हैं, यहां हैं, तो यह जो विभाग हैं अगर यह फिर कैसे रिवाइफ कर लिया जाएं और इनको खिलाया जाएं और वो काम तो करते हैं, जब तक खेल रहे हैं, जब तक तो ठीक है, उसके बाद तो फिर स्पोर्ट्स परसन काम करता है, ऐसा नहीं है, लेकिन यह जो के लिए हम मैनत कर रहे हैं, आप एक बड़े भागिदारी बनेंगे, देश का जहंडा किसी दूसरे मुलकों में लहराएगा और हमारी नेशनल एंथम बजेगी, उस बात को हमें ध्यान रखके यह सोचना पड़ेगा. बड़े इस तरफ पर खेल को रोजगार से जुड़ने की जरूरत है था कि हमारे खिलारियों में एक अलग तरह का कॉन्फिदेंस आया और वो पूरी शिद्दत के साथ लग सके इन खेलों में. यदवन्शी सर, खेल उंडिया यूथ गेम्स के जो खेल हैं, वो जिलों में भी होने वाले हैं. हम चाहेंगे कि इसके बारे में डीटेल में जानकारी आप हमारे शोताओं को दें. मैं बता दूं कि इसमें ये 40 जनवरी से सुरू होखे 11 अफरवरी तक चलेंगे, 12 दिन के गेंस हैं, इसमें 27 खेल होने हैं. 27 खेल में भुपाल 9 खेल हो गया, इंदोर 6 खेल हो गया, गौलियार 4 खेल हो गया, जवलपूर 3 खेल हो हो गया, मंडला 2 खेल हो गया, अज्जेन म जैनोन, में दो खेल हैं, और एक उज्जेन से हटाकेक महेंस्वर में खेल ह हरका है, मंधौला में हो रहे हैं, तो ऐसे यह आठ सहिरों में हो रहा है, और एक खेल हो रहा है, दिल्ली में मनदपदेश के और छुक इसलिए हो रहा है कि हमारे पास साइक्लहा habr の नहीं है हम सोरो रोड रोड रेस जो साइक्ल है वो जहालपूर में कर रहें बाकी बेलो ट्रम हमारे पास हैज तो दिल्ली नहीं है तो इस ही का पार्थ है बो धिली में होजा एसे पूरे ऑप बारा दिन यह जो खेल चलेंगे 10 Turks में करीब करीब 1200 medal दाउं पर रहेंगे 1200 medal होंगे मैं भौपाल की जगर बात करें तो भौपाल में जो 9 खेल होने हैं उसमें हमारी जो बड़ी जीले इसमें 2 केल होंगे कयाकिंग, केनोंग और रोइंग साई सेंटर है, साई सेंटर में जुडो और बालिवाल होना है इसे पूरे सब्धूर बटे हुए हैं तो खेल को बाटने का भी विवाग का या सरकार का इक उदेश था कि यह है किसी एक जगे का रहके नहीं हो जाए जैसे हम चाहते तो बहुपाल में ही करा लेते हैं पूरे के पूरे सुविया थोड़ी और जुटानी पड़ती है उत्ता हमें इंफरस सक्षर तहियार करना होता हो जाता है लेकिन पूरे पूरे प्रदेश भर में इसका प्रचार और लोगों को पता पड़े कि हमें एक नेशनल यूद गेम्स मिला है उसकी हमें मेजवानी मिली है इसलिए पूरे और जो दूसरे राज्यों के खिलाड़ी आएंगे वो भी हमारे मद्धप्रदेश से अच्छी तरीके से परिकित हो सके यहां के परेटन को देखें और यह यहां की खेल सुविधाई मी देखें यहां और विसन खेड़ी जाएं और बड़ का सुटिंग रेंज देखें घुरसवारी अचेट मी देखें हमारा जो बडर बड़ी है वो देखें टीटिनगा स्टेडियम देखें वो बोल रहे थे कि यह बाकर यह पहले जरूर मैंने जो सोचा था कि जब आवन्टित करते वक्त कि कैसी सुविधाई होंगी लेकिन मैं जब यहां आके देखा तो मुझे जो सोचा था उससे ज्यादा मिला देखने को तो मैं सभी से अपील करता हूं कि यह सारे खिलाड़ी आए तो पूरा ब्रह्मन करें और देखें कि क्या बिल्कुल सेका सर आपने सर जिस तरह से स्कूलों बेखेलों को काफी बढ़ावा दिया जाता है स्कूल पर और क्या कुछ किया जा सकता है तूकि आप एक खिलाडी नहें हैं तो मैं चाहूंगी कि आप हमरे शुताओं को अपने अनुमों साजा करें इसमें एक बहुत कि स्कूल के जो स्पोर्स टीचर हैं उनको और डिपार्टमेंट के और सब्जेक के टीचर हैं उनको भी बराबरी होना चाहिए वो बिचारे खेल वाले उनको सिर्फ विश्राम और साफधान के लिए रखते हैं ये बात बड़ी कमजोर है स्कूल मिश्चिति उसमें आपको कोचो को जोड़ना ही पड़ेगा तो ह्येल बढ़ेगा अभ वो निगलेट रहते है उन लोग से खेलग भाल जब तक एक अजो कि खेलाने वाला है वो ऑधी कमजोर होगा तो वो क्या गए गारे क्टी इए एक फुटवाल भी खिला देगा लेकिन वो क्या है कि एक PTI आपको फुटवाल भी खिला देगा, कवडडी भी खिला देगा, एतलेटिक्स भी खिला देगा, तो जो आल राउंडर होने का जो दम भरते हैं वो असल में आल राउंडर मतला कुछ भी नहीं होता है, और जो एक किसी भी विधा में पारंगत होता वो इसका स्पेसलिस होता है, तो इसकोलों में एक PTI ही सारे खिला देता है, जो भी 25-26 डिसिप्लीन होता, वो फुटवाल भी खिला देंगे, वो कवडडी भी खिला देंगे, एतलेटिक्स में भी दुड़ा देंगे, बैडमिंटें भी खिला देंगे, तो उत्ता उनको न प्रिशन भी नहीं, आप ग्राउंड भी नहीं बचे उत्ता देंगे, बच्चों का ध्यान ही नहीं है खिल की तरफ, प्राबलम यह है, बच्चे पढ़ाई वो पढ़ रहा है, जिसमें उनको पैसा मिल रहा है, बस, तो यह जो दोर आया ना मार्केटिंग वाला, अच्छे आई मेले पैसा और बड़ा पैकेज, बड़ी पढ़ाई और बड़ी कार और बड़ा घार, यह जो इस माहूल今天, बड़ा पैकेज होगा है, जिस दिन सपोर्ट्स में बड़ा पैकेज होगी है, बच्चेज तुहा जाते हैं सब लोग, माबाब लेके दोड़ना है हांकी के मैदान पे नहीं आते हैं, ऐसे बच्चे भुपाल में खेलते हैं, जो राध भर हमाली करते हैं, उस भर मैदान पे आते हैं, ऐसे बच्चे हैं हांकी खेलना है भुपाल में, जो फुटपाद पे दुकान लगाते हैं और फे शाम को आके मैदान पे खेलते हैं, हम लो हम बहुत दिनों से इस बात को कह रहा हैं कि स्कूल एक तो आप स्कूल में एड्मिशन ना दें घर के करीब वालों को दें और उनके मैदानों पर पूरी उनकी सुविधा है उनकी पर पास में मैदान पर जाएं बच्चे जिन्दीगी सिर्फ इस बात के लिए तो नहीं है कि खाली पैसा ही कमाना आदमी अपने इस वास्ते है आपने के जिन्दीगी है वो खेल में आके मिलता है मैं बच्चों के लिए मैसेज देना चाहता हूं कि आपको यह नहीं सोचना चाहिए आगे चलके यह आएगा दोर, मैं समझता हूँ कि यह लोग इस तरफ से ध्यान हटेगा और यही सोचिंग क्योंकि हम लोग ने जो खेला है और ऐसे नहीं खेला है कि हमें कुछ इससे मिलने वाला था हम तो बैताहशा इसलिए पॉबिसिटी थी शहर में होकी और उसको खेलने वाले का बड़ा अनौर होता था इसलिए खेला और निकल गए आगे यह बात ही यह जब तक आप में नहीं आएगा तो यह है स्कूल बहुत इंपॉर्टेंट है बहुत बुनियादी स्पोर्ट्स की जब तक हम कुछ खेलों को अलग अलग स्कूलों में जो भी है उन खेलों में अगर हम बाट देंगे उनको खेल बाट देंगे वह इस्पेशलाइज कोचे रग दे और वहां उनकी एक घंटा अच्छा प्रैक्टिस हो तो वहीं से अच्छे प्लेयर निकल पाएंगे और कि आप कर्म करिये फल की चाहा मत करिये आप भी इनोंने कभी यह नहीं सोचा था कि मैं को नोकरी लगेगी इसलिए मैं खेलूं यह खेल रहे थे इसलिए नोकरी लगी यह बाद में अलग चीजे इनोंने तो बहुत कुछ बड़ा मुकाम पाया सभी को इतना मिलना मुस्किल कि खेले उसको सिर्फ जुनून खेल का होना चाहिए तो अगर वो खेलेगा अगर यह सोच के खेलेगा कि मैं नेसल के लूँगा इंटरनेसल के लूँगा इसके वाद जॉब कर लूँगा तो फिर खेल वहां तक नहीं जाएगा खेलाडी एक जुनून के साथ खेले और आज का वो है नहीं तो अधिकतर आप ग्राउंड पर बच्चे को भेज दीजे इस्टेडियम भेज दीजिए कम से कम वो आपका टीवी और मोबाइल से तो बची जाएगा इवन और दूसरी भी जो वो हैं बच्चों की किसी नुकल पर खड़े होंगे कहीं पान की दुकान इन सबसे बचेंगे इन उनसे बचेंगे तो आगे वो कहींने कुछ करेंगे इसलिए हरेक माबाप को पेरेंट्स को अपने बच्चों को इस्टेडियम यहां करीब मैदान है वहां भेजना ही चाहिए ताकि यह आप सही रास्ते से निकल जाए बिलकुल खेल बाकर ही हमारे जीवन को बहुत अनुशासित करते हैं और खेल हमारे जिंदगी का अभिन हिस्सा है उमीद करते हैं कि इसमें जबानी में हम सक्सेस्फूल होंगे और हमारे बहुत सारे जो खिलाडी है वो एक मुकाम हासिल करेंगे पर्चम लराएंगे आप दोनों स्टूडियों में आए चर्चा के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का धन्यवाद दिपर और इसी के साथ कारिकरम सुर्खियों में फिलाल इतना ही अगले सब ताफिर हो गया आपसे मुलाकात इसी दिन इसी समय पर तब तक के लिए नमस्कार